हलो इस्टुडेंट्स सुन्दम्सर क्लास्स में आपका फिर स्वागत है क्योंकि इंजनिरिंग डिप्लोमा और कंपेशल में लामी थियूर्म पर बेस काफी फुल लेंट कि कौुश्चंस और मुल्टिपल चोईश की कॉश्चंस आते रहते हैं तो मेरे को ऐसी उमीद है कि आपने पहले वाली वीडियोस देखी होगी, पहले की दो वीडियोस में आपको theoretical part और लामिस theorem पे दो questions मिले होंगे, आज हम एक questions और लेंगे और उस questions को solve करेंगे, ये questions बहुत important है क्योंकि इसमें आप थोड़ी maths भी सीख पाएंगे, थोड़ी physics भ दिखी रहे हैं, तो चलते हैं हम इस question क्यों, पहले सब्सक्राइब हों question को समझेगे, ओके, ये कहता है एक डोली ली, A, B, C, D, E है, A, B, C, D, E है, ये देखो, A, B, C, D, E, ये जो dash dash है, इसको मैंने एक रस्सी माना है, A, B, C, D, पांच उसके points है, ये कहता है, B और C पर, न देखो, ये मैंने खूटी बांदी है, A सिरा है आपका, यहाँ पर खूटी बांदी हों गया, अब B और C पर commercial W1 और W2 भार लटका दिया है, ये दोरी, A, चिकनी गिर्नी, D से बुजरती है, तो आपको समझो, A को कहा बादा, खूटी पर, B और C पर वेट लटका दिया है, कोश्चन को आप दो-तीन बार पढ़ना, ये दोरी, अगला पॉइंट है D, D जो है वो चिकनी गिर्नी से बुजरता है, और जो पांचवां सिरा है E, जो स्वतंतर है यानि फ्री है, उस पर 800 नीटन का भार लटका दिया है, इस सबसे इंकोटन देखो, दोरी का भाग BC जो ह में है, और संपून निकाए, E, संपून निकाए, संतुलन में है, तो मैं थोड़ा साथ लिटन में समझाता हूँ, A को आपने एक स्खूंटी से बान दिया है, B और C का जो हिस्सा है BC, वो आपका शेतिर यानि और B और C पर आपने वजन यानि वेट रटका दिया है, ठीक, और D जो है वो चिकनी गिर्नी से बुजर रहा है, और जो चिकनी गिर्नी से बुजरता है को जी तो रसी नीचे लटड़ जाती है, उसको बलते है 130 और 130 पर 800 नियूटन का यहां पर वजन लटका दिया है, वेट लटका दिया है, और सारा सिस्टम, सब पर लगने के बाद भ हिस्सा है वो BC के साथ 150 और 120 दिगरी का पौन बनाते हैं तो यह दो बी और सी पर वजह रिटकाने से रस्सी नीचे आजाएगी और बी और सी का हिस्सा मैंने देखो शेतीज बनाया है होरीजेंटल है तो देखो रस्सी A से B पर आई से B से C पर गई, C से D पर गई, B पर क्या है? एक चिकनी गिर्नी है तो यह मैंने गोलगल जो बनाया है यह आपका की गिर्नी ओगय और गिर्नी पर रस्सी को छोड़ दिया तो रस्सी लटक भी, लटक ने पर उसका जो हो जा, वेट लटका दिया, उस रस्सी पर फ्री था, स्वधन तरह 800 N का बाहर लटका दिया है, तो यह point हो गया, A, B, C, T, और E, यह रस्सी आपके पास हो गया, ठीक है, अब देखो B, C, जो है, वो horizontal strategy बना दिया है, AB, BC के साथ 150, AB और BC, 150 degree, CD, BC के साथ 120 degree, CD, BC के साथ 120 degree का कौन बनाती है, एक, B पे W1, C पे W2, और E point पर 800 N का वेट या वजन लटका दिया है, यह तो question क्लियर हो गया, अब हमें, यह करना है, find, W1 और W2 है, अब देखें, तनावबल यानि टेंशन की बात करें, मैंने बार-बार कहा है, कि अगर यह कोई खूदी है, और इस पे रस्सी बांदी हुई है, तो इस बिंदू पर जाना इमटा contact है, रस्सी में, दूर जाता हुआ तीर का जो निशा आपका T हो जाएगा, तो देखो, इस पॉइंट के लिए, यह कोई खूदी है, B, इस पॉइंट पर रस्सी में, यह तनावबल टी, यह रस्सी का यह इससा इधर बंदा हुआ है, तो इसके लिए यह, तो यह तीर का निशान A के लिए, यह तीर का निशान B पर, अगर आप A पर काम लेंगे, यह A रो काम में लेंगे, B पर लेंगे, तो यह तीर लेंगे, इस तरह से इस पॉइंट के लिए, और इस पॉइंट के लिए, यह आपका तनावबल दूसरा हो गया, T2, और C पॉइंट और D पॉइंट के लिए देखो, C के लिए रस्सी में दूर जा रह दी के लिए भी रसी में दूर जा रहा है ती त्री और रसी के दूसरे हिस्से पर तहां गिरनी जाए दूसरे हिस्से पर यह है तनावगल टी-फोर और यह भी तनावगल टी-फोर और इस पॉइंट पर जो वेट है वह आज सो न्यूटन का नीचे आ रहा है ठीक कुश्चन आप देखो यह कुश्चन आपको समझ में आगया आप देखो देखो दी एंड ओफ ए स्ट्रिंग एबी सीडी का एक एंड है इस टाइप टू ए पैंड यानी खूंटी पैंग मेंस खूंटी एंड ड़ी और ड़ी तू आर सस्पेंड़े ड़ी और दी पर आपका ड़ी वा पर आपको सरुलिट अपूलीट सेट्टेड तो फ्रींड पर हमने 800 नहींट वेट को सस्पेंड कर दिया है यह पॉर्शन बी सी इस होरी जैंटल बी सी गाइस गाइसा होरीजन्टल है और होल सिस्टम इस इन इकुलिबियुम है न न कम्प्लीट सिस्टम में है तर फाइं the values of W1 and W2 and tension in portion AB, BC, CD AB, BC और CD में आपको tension find करना है the portion AB and CD the portion AB and CD maximum angle of 150 and 120 with the horizontal BC clear? अब इन सब के बेस पर आपको ये समझ में आ रहा होगा कि यहां एक B point है जहां पर एक दो तीन force काम कर रहे हैं इसका मतलब आप यहां पर Lamis apply कर सकते हैं C point पर एक, दो, तीन force काम कर रहे हैं यहां पर भी Lamis theorem आपका हैं कर सकते हैं लेकि Lamis theorem की एक force necessary condition है तीन बल में से एक बल known यानि ज्याद होना चीए T1, T2, W1 यह तीनो unknown है यह T2, T3, W2 यह भी तीनों में से कोई भी राची याद नहीं है यह भी भी नहीं है लेकिन अब हम शुरूआत कहां से करेंगे शुरूआत करेंगे हम रिखेंगे सामी अवस्ता में सामी अवस्ता में short में हम equally brim करते हैं देखो रसी साम में होस्ता में है, पुरा सिस्टम इसका मतलब यह जो रसी नीचे खीच रहा है आठ सो नीप्रन का भजन, इसको बैलेंस कर रहा है यह T4, यानि रसी जो तनाव वाल है T4 वो उपर की और है E-point के लिए और E-point के लिए 800 नीचे है, तो यह equilibrium में हम ऐसा मान रहे है कि उपर लगने वाले फोर्स और नीचे लगने वाले फोर्स जो रहें बराबर होते हैं, तो उपर की और लगने वाला फोर्स है T4 और नीचे लग रहा है 800 नीटन, तो पहला आप E-point पर आपने साम में वस्ता की शर्त क्यादार पर यह find कि उपर लगने वाला T4 जो बल ह नीचे लगने वाले 800 नीटन के बराबर है, दूसरी चीज रसी में हमने आये पड़ा है कि अगर हम यह रसी लेते हैं और इसके कई पॉइंट ले रहें, तो हर पॉइंट पर अगर हम तनावबल लगाएं, तो सब तनावबल का मान समान होता है, रसी जब तक complete A की पार्ट म एक वेट W1 है, इसलिए इसका और इसका रस्तनावबल अलग हो गया, C पर भी वेट बांग दिया रहें, तो T2 और T3 भी अलग हो गया, लेकिन यह गिरनी से रसी गुजर रही है, वो A की है, क्योंकि रसी गिरनी पर उपर नीचे हो सकती है, इस वेट के अनुसर, इसलिए रसी में का ये इसा और ये इसा का एक ही पार्ट है, तो मैं ये कहना चाहरा हूँ, इस सिस्टम से कि जो रसी में T3 है, इस पॉइंट के लिए, ये इधर जाने वाले T4 के बराबर होगी, तो एक बहुत इंपोर्टन चीज़ आपको सीखने को मिल रही है, कि तनावबल कब- इसमें कब-कब आपका रसी का एक ही इसा है, तो उसमें क्या कॉंसेप्ट रहेगा तनावबला, इसका मतलब T4 का 800 न्यूटन होगी है, और T3 की वेल्यू T4 के बराबर है, तो 800 न्यूटन ही होगी है, तो इसका मतलब ये जो T3 था, चाहिए यहां को, चाहिए यहां को, इस की वेल्यू होगी 800 न्यूटन अब T3 इसकी भी वेल्यू है यानि C पॉइंट पर जो तीन बलते T3 T2 W2 में T3 मालूम हो गया ठीक अब हम लामिस एपलाई कर रहे हैं एट C पर बड़ा हैं ठीक है C पर लामिस ठियोरम का डाईगराम बनाना मैंने कहा है बार-बार सबको आपको जब भी लामिस ठियोरम लगा है तब हमेशन डाईगराम अलग बना लें यह कौनसा पॉइंट बता एथा आपने C ठीक है और यह आपका कौनसा है C है न यह आपका 800 म्यूटन देखो बड़ा यह आपका है इस पॉइंट पर T3 और T3 की वेल्यू है 800 म्यूटन इसके नीचे जो है वो है आपका W2 और यहाँ पर आपका लगया T2 तीरो बल लगे किस बिंदू पर? C बिंदू पर आपके लग जाएंगे अब आप हम लोग मैंने यह भी कहाता लामिश तीरों में तीन बल में से एक बल मालूम होना चाहिए और एंगल सारे मालूम होना चाहिए अब एंगल की बात करें देखो यह वाली जो लाइन है T2 और यह T3 इसके बीच का टोटल एंगल 120 है तो मैंने यहाँ पर 120 लिख दिया आपका ठीके? अब देखो यह 36 दिशा है और यह उद्वादर है तो नेचरली इसके बीच का एंगल 90 आपके पास हो जाएगा अब तीसरा एंगल आपको चाहिए तो तीसरा एंगल निकालने का सिंपल तरीका है टोटल एंगल 360 होता है तो 120 और 90 जो है 120 और 90 310 कितने है? 210 210 210 में से 210 को मैनस कर देंगे तो हमारे पास 150 डिगरी आ जाएगा फिर जब आप इसको करें तो चेक कर लेना कि 120, 150, 190 जोडने पर 300 आना चाहिए फिर चेक कर लेना कि 120, 150, 190 को जोडने पर 360 जी तो लामीस थियोरम के हमने दोनों शर्ट पूरी कर ली इन तीनों में से एक मालूम है और ये तीनों एंगल्स हमें मालूम होगे अब लामीस लगाएंगे लामीस में हमने लिखा है T2 इसके सामने का कौन? साइन 150 डिगरी दूसरा है W2 और W2 के सामने का कौन? साइन 120 डिगरी और तीसरा जो है वो है वेटा 800 डिवाइट बाइस सामने का साइन 90 डिगरी तो इस तरह से T2 साइन 150 को जब आप कैल्पूलेटर से सोल करोगे तो आपका प्यास 1.5 आजाएगा जब आप W2 को मल्टीपल करोगे एक साइन 120 वेल्वी निकालोगी केल्पूलेटर से तो आपके पास जो वेल्वी जाएगी वो जाएगी 0.866 आजाएगा और ये 800 और साइन 90 को करोगे तो आपके पास 1 आजाएगा साइन 90 आपके पास 1 आजाएगा तो इस तरह से आपने C.1 लामीश लगा दिया है और लामीश लगाने के बाल ये भी जाएगा अब आपको क्या तरीका सिहा था पहले वाले वीडियो में कि हगर हम इसको इसके बराबर रखते हैं तो हमारे पास इसको T2 upon 0.5 equal to 800 divided by 1 तो इसको cross multiply किया तो आप ये T2 is equal to 0.5 into 800 equal to जब इसको solve कर लोगे तो बच्चों T2 की value 400 newton आजा जाएगा तो आप यहां देखेंगे इस case से T3 की value 800 आगे और T2 की value 400 newton आभी क्योंकि हमें tension find करना है AB, BC और CD में तो AB में T1 BC में T2 और CD में T3 तो अब हमारे पास T2 और T3 की value आभी है ठीक है? और यहां से W2 भी हम find करेंगे जब हम इसको equal करेंगे तो आपको थोड़ा सा ज्यान से देखना है W2 upon 0.866 equal to 800 upon 1 तो यहां से आप W2 की value को find करेंगे तो 0.866 into 800 करेंगे तो जब आप calculator से इसको solve करेंगे 692.8 692.8 यहां से आपको W2 भी मिल गया W2 भी आपके पाद इस point पर आपको T2 T3 पर W2 मिल गया यहांनी C point पर तो C point पर T2 मिल गया T3 मिल गया और W2 मिल गया है तो यहां बचा है इस point पर ज्यान से देखो हमें T1, T2 और W1 तीनों ग्याद करना है लेकिन T2 की value आप इस C point से यह जो arrow था वो T2 की value आपने यहां से निकाल दी 400 मीटन है अब हम देखाएंगे Lame is at point Lame is at point B पर Lame is at point B B पर आपका graph देखो ऐसे है इस यह आपका टेंशन T1 है, यह आपका 150 है, यह जो एंगर है, यह आपका 90 है, और यह जो एंगर है जब आप 306 में से इसको माइनस करोगे तो यह 120 डिग्री आजाएगा, अब T1 और यह आपका T2 टीटू की value कितनी है उपर देखो? यह आपका T2 की value गाञेंज और T2 ओ enc 400 newton है और नीचे आपकी value w1 है यह find करना है तो इस वाले point पर इस b point पर आप t1 find करना है w1 find करना है t2 मालूम नहीं है यहाँ पर लाभी स्थ्योरम लगाओगे तो t1 upon sign 90 degree t1 के सामने का 90 equal to w1 w1 के सामने का कौन sign 150 और 400 newton के सामने का कौन है sign 120 degree sign 120 degree तो यहाँ से जब इसको equal करोगे तो यादारा आपको इसको t1 upon 1 w1 upon 0.5 वो values calculator से आपको निकालना है और इसकी value होजाएगी sign 120 degree point 866 जब इसको इसके equal करोगे तो t1 equal to 400 upon 0.866 वोजाएगा और w1 की value w1 की value है 400 upon 0.866 और यह 0.5 एक्रोस multiply वोजाएगा तो इसकी value आपके पास आजाएगी यह मैंने calculator से निकालनी value 461.8 और यह होगया 230.98 newton तो यह आपका w1 हो गया यहां से आप देखो w2 हो गया और यहां से आपका t1, t2 और t3 और इस तरह से इस question में दो बार दो क्वाइंट पर आपने अलाभी स्ट्यरों कर प्लाई किया और जो भी quantity आपको find करनी थी वह value आपने find कर लिए तो इस तरह से बहुत important question है पोल्टेक्णिक के एक्जाम में तो आया ही आया कई बार बागी इंग्जिनिक कोलेट में भी कई बार एक्जाम में आते हैं यह तरूर नहीं सिर्फ राजिस्तान के लिए basic mechanics जो है और इंडिया के किसी भी पोल्टेक्णिक कोलेट इसलिए अगले वीडियो में मैं एक नए टोपिक के साथ आऊँगा इस वीडियो में पिछले हो वीडियो और इस वीडियो में मैंने लामिस्तियों पर तीन प्रोग्रम्स करनाती है अब आप प्रेक्टिस कीजिएगा कोई डाउट हो तो मैं इस वार्षब नमबर पर 7742136202 पर आप मुझे किसी भी तरह के डाउट को कमेंट्स कर सकते हैं या फिर भेज कर मुझसे आप डाउट क्लियर दा सकते हैं चलिए ओल दी बेस्ट